Asus TUF F15 2022 जो टफ सीरीज है ना हमारी, वो मतलब बहुत ज्यादा फेवरेट रही है हमेशा से, मतलब शुरुआत से 2019 से ले लो, कुछ कंट्रोवर्सीज हुई, कुछ भी हुआ, बट टफ टफ तो भाई साहब टफ। अभी हमारा f15 है, यानी कि intel के साथ आएगा, a15 हमारे amd के साथ आता है, amd भी आ जाएंगे टाइमिंग, उसको भी हम review करेंगे। आज intel वाले की बारी है, पी कोर, ई कोर और ट्वेल्व जनरेशन, कितना परफॉर्मेंस बूस्ट, तो वो सारा हम वीडियो में जान ही लेंगे। और हाँ, एक चीज़ मैं दिल से शेयर करना चाहूँगा, लोग कहते हैं लैपटॉप्स नहीं ला रहे, लैपटॉप का चैनल है ये वो। अब लगातार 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 लैपटॉप लाऊंगा ना तो भाई बोर हो जाएगी जनता। मैं हर तरीके का कंटेंट लाता हूँ, पिछले इतने दिन से आप देख रहे हो कितना डिफरेंट डिफरेंट टाइप का कंटेंट आ रहा है, और लैपटॉप साथ साथ मैं लाता रहता हूँ, मतलब हफ्ते दस दिन में एक लैपटॉप, उसके बाद मिक्स कंटेंट। और लैपटॉप ज्यादा है नहीं ना, मैं वैसे वैसे कवर कर रहा हूँ जैसे जैसे लॉन्च हो रहे हैं, और कुछ पिछली जनरेशन के लैपटॉप भी मैंने अरेंज किए हैं जिसकी बहुत ज्यादा डिमांड तुमने मुझसे की है। तो ऐसे करते करते मैं तुम्हारी सारी सुनता हूँ, तुम मेरी सुना करो, थोड़ी सी इज्जत रख लिया करो, डब्बा खोल लेते हैं। ये आ जाता है हमारा टफ f15 का बॉक्स, ये आ जाता है हमारा लैपटॉप। अरे भाई साहब, इस पर तो पूरी मिट्टी विट्टी लगी हुई है। ये थोड़ी बहुत पुस्तक है जो हम कभी नहीं पढ़ते। पावर कॉर्ड 240 वॉट का अडाप्टर, और मैंने राकेश भैया की वीडियो में देखा था स्टिकर लगे हुए थे, हमारे में वो भी गायब है। तो भाई फाइनली ये हमारा लैपटॉप निकल गया है। टफ का लोगो यहाँ पे हमारे को मिल जाएगा, और टफ का लोगो इन्होंने चेंज नहीं किया, 2021 में जो लोगो था वो इस बार इन्होंने रिपीट किया है। और ये जो कलर हमारे पास आया ना, ये मैका ग्रे कलर है। अभी बढ़ते सुंदरता की तरफ, स्पेसिफिकेशन स्टार्ट करते हैं। i7 12700H processor है इसके अंदर, जो हमारा 14 कोर्स 20 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है, 6 P cores and 8 E cores. Performance and efficiency according to work जो चेंज हो जाता है पता होगा आपको। RTX 3060 के अंदर हमारे को मिलता है 115 प्लस 25 वॉट टीजीबी के साथ, यानी कि 25 वॉट का डायनामिक बूस्ट है। डायनामिक बूस्ट का वही सीन होता है जब आपके जीपीयू पर ज्यादा लोड पड़ता है, वो अपनी लिमिट पुश करता है फॉर बेटर परफॉर्मेंस। तो इसके अंदर देखा जाए तो 140 वॉट का आपको 3060 मिल जाता है। 16 जीबी रैम मिलती है, 4800 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली डुअल चैनल में, और मैक्सिमम 32 जीबी तक आप अपग्रेड कर सकते हो। 1 टीबी की PCI Gen 3 SSD आपको मिल जाती है, और दो SSD के स्लॉट्स इसके अंदर, एंड आप इसके अंदर जेन 4 SSD भी लगा सकते हो। पर स्लॉट 1 टीबी तो मैक्सिमम लगी जाती है, बाकी उससे ऊपर कितनी लग सकती है वो आपको एसूस वालों को कॉल करके पूछना पड़ेगा, हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। और जो इसके अंदर जेन 3 SSD लगी है उसकी रीड एंड राइट स्पीड आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, and WiFi 6 and Bluetooth version 5.2, तो कनेक्टिविटी में नो इश्यूज। और स्पेसिफिकेशन के साथ साथ अदर वेरिएंट भी आपको बता दूं, f15 और f17 आता है इसके अंदर, ये f15 है, फर्क दोनों में कुछ नहीं होता। 15 जो है वो 15.6 इंचेस यानी कि 15.6 जैसे ये साइज है, और f17 के अंदर हमारे को 17.3 इंचेस। बाकी स्पेसिफिकेशन और लैपटॉप सब कुछ लगभग सेम होता है। और f17 के अंदर आपको i5 के साथ 3050 Ti तक मिल जाएगा, और इसके अंदर आपको i7 के साथ 3050 Ti और 3060, 3060 हम review कर रहे हैं, 3050 Ti आएगा तो डेफिनेटली review करेंगे, वो डिपेंड करता है मेरी और आपकी किस्मत पे।
<laughs> तो अब शुरुआत कर लेते हैं इसकी सुंदरता से। तो यहाँ पे टॉप पे जो हमारे को लिड मिलती है वो एल्यूमिनियम की है, यहाँ पे टफ का लोगो बना है और चारों तरफ ये गोले गोले से बने हुए हैं हर एक कोने में। ये ऐसा लगता है जैसे पेंच कसा हुआ है, बट एक ये डिजाइन बना हुआ है इसके ऊपर। एंड यहाँ पे टॉप लिड फ्लेक्स जो है यहाँ पे काफी कम मिलता है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। उसके बाद लिड ओपन कर लेते हैं, एक हाथ से लिड ओपन हो चुकी है हमारी। अंदर से सारा हमारे को प्लास्टिक बिल्ड में मिलता है। यहाँ पे प्लास्टिक की क्वालिटी टफ की एज ऑलवेज काफी बढ़िया है। और यहाँ पे हमारे को सारी ब्रांडिंग वगैरह मिल जाती है जो इसके हाईलाइटिंग फीचर्स हैं। इधर ऊपर की तरफ हमारे को एयर वेंट्स मिल जाते हैं एयर फ्लो के लिए। और इस बार जो ये वाले नोटिफिकेशन है ये इन्होंने काफी हद तक चेंज कर दिया, आपको ऑन करके दिखाता हूँ। वो काफी कूल लग रही है यहाँ पे, ऐसे मतलब अजीब से पंख से बना दिए। और पीछे से इस बार कोई दिक्कत नहीं है, काफी खुला खुला माहौल है। यहाँ पे जितने भी आपको वेंट्स दिख रहे होंगे जो ये खुले हुए हैं। और नीचे यहाँ पे हमारे को दो स्पीकर मिल जाता है डाउन फायरिंग। एंड लुक देख रहा हूँ आप कितनी बढ़िया लग रही है, इस पे कुछ पैटर्न वैटर्न सा बना जैसे पानी वानी से गिरा दियो और बहुत बढ़िया लग रहा है। और ये रबर ग्रिप रेड कलर की है, बट इसका कोई बटन नहीं है, ऐसा लगता है कोई बटन है। बाकी चारों तरफ रबर ग्रिप मिल जाती है। ओवरऑल पीछे से भी इस बार काफी कूल gaming वाला लुक दिया है इन्होंने। यहाँ पे लेफ्ट साइड में हमारे को एक एयर वेंट मिल जाता है, एक पावर इनपुट का पोर्ट मिल जाता है, यहाँ पे R J forty five LAN port, एक H D M I two point zero का पोर्ट। यहाँ पे जो हमारा पहला टाइप सी पोर्ट है वो यूएसबी 3.2 जेन 2 वाला पोर्ट है और डिस्प्ले पोर्ट को भी सपोर्ट करता है। और उससे अगला जो टाइप सी पोर्ट है हमारा थंडरबोल्ट 4 सपोर्ट के साथ आता है, ये भी हमारा डिस्प्ले पोर्ट 1.4 को सपोर्ट करेगा। यहाँ पे यूएसबी 3.2 जेन 1 वाला टाइप ए का पोर्ट है और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो। और दूसरी तरफ केंसिंगटन लॉक, एक एयर एग्जॉस्ट वेंट और एक यूएसबी 3.2 जेन 1 टाइप ए वाला पोर्ट। तो पोर्ट्स के मामले में कहीं दिक्कत नहीं छोड़ी, बस एक दिक्कत मुझे लगी, राइट साइड में दो टाइप ए वाले पोर्ट दे सकते थे, मतलब तीन टाइप ए वाले होने लगता है gaming लैपटॉप में होने चाहिए। आपको भी लगता है तो बताना कमेंट्स में। एंड जो टाइप सी वाले पोर्ट है इसके अंदर मैंने डिस्प्ले आउटपुट लेके देखा, जो नॉर्मल वाला टाइप सी पोर्ट है उससे तो आयरिस एक्सी से हमारे को आउटपुट मिला, और जो थंडरबोल्ट 4 वाला है उसके साथ हमारा एनवीडिया कनेक्टेड था जो हमारा ग्राफिक्स कार्ड है, और जो एचडीएमआई है उससे भी हमारा ग्राफिक्स कार्ड ही कनेक्टेड था। तो अगर आप एक्सटर्नल मॉनिटर लगाओगे तो एचडीएमआई या थंडरबोल्ट में लगाना तो ज्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस मिलेगी अगर gaming करने वाले हो। gaming नहीं करनी, सिर्फ मॉनिटर लगाना तो कुछ भी लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। और पहले भी हमने लैपटॉप कवर किया जिसके अंदर थंडरबोल्ट 4 वाला पोर्ट था और बहुत लोगों ने सवाल दिए थंडरबोल्ट का मतलब फायदा क्या है, गूगल कर लेते हैं कुछ लोग, कुछ कहते नहीं भैया आपके मुंह सुनना है। थंडरबोल्ट 4 के साथ आप मैक्सिमम 8K तक मॉनिटर आउटपुट ले सकते हो और 100 वॉट तक चार्जिंग भी सपोर्ट करते हैं और PCI data transfer up to 32 Gbps जो हम इसके अंदर कर सकते हैं एक्सटर्नल डिवाइस लगा के। एंड इवन हम एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड भी लगा सकते हैं, ईजीपी एनक्लोजर आता है उनके थ्रू। ये तो कुछ मेन मेन की फीचर्स हो गए, बाकी और भी काफी फीचर्स हैं जो वीडियो में बता लूंगा, वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। तो बाकी चीजें जो है आप गूगल पे और यूट्यूब पे देख सकते हो, मेरे को यहीं पे छोड़ दो, लैपटॉप के बारे में और इन्फॉर्मेशन देता हूँ। डिस्प्ले के बारे में बात कर लेते हैं। इसके अंदर हमारे को 15.6 इंचेस की 1080p full HD display मिलती है जिसका 300 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, आईपीएस पैनल है, एंटी ग्लेयर वाला मिलेगा, 250 निट्स की ब्राइटनेस है, 100% एसआरजीबी है and 3 millisecond response time है। एंड बात ये तो खत्म नहीं होती, इसके अंदर आपको एक दूसरा वेरिएंट भी मिलेगा जिसके अंदर आपको 1440p यानी कि WQHD display 165 hertz के साथ मिलेगी, बाकी सारी स्पेसिफिकेशन सेम है। और उसके अंदर 100% DCI-P3 मिल जाएगा। DCI-P3 का कलर गैमेट थोड़ा सा वाइड होता है एज कंपेयर टू sRGB। और अब ये बात छोड़ते हैं, अब इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। मेरे को जो उम्मीद थी इससे वो 350 निट्स तक की ब्राइटनेस की उम्मीद थी और 250 निट्स थोड़ी सी लो लगती है। बाकी कलर्स के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। मैंने इसके अंदर HDR quality की वीडियोस वगैरह देखी, कलर्स काफी पंची लगते हैं, कंटेंट क्रिएशन के लिए आप ले सकते हो। अल्टीमेटली आपको ब्राइटनेस कहीं ना कहीं लगेगी कि नहीं यार थोड़ी और ज्यादा होनी चाहिए थी, क्योंकि जो लैपटॉप का प्राइस है 1,45,000 है आज की डेट में, बाकी आगे पीछे कम ज्यादा होता रहेगा, सेल वेल आएगी वो लिंक दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, चेक कर लेना वहां से। उसके बाद आता है कीबोर्ड और ट्रैक पैड। वन जोन का कीबोर्ड मिल जाएगा इसके अंदर। वन जोन मतलब पूरे कीबोर्ड में सिंगल लाइट जलती है, बट आरजीबी है, वो आप कस्टमाइज कर सकते हो, पर की आरजीबी का कोई सपोर्ट नहीं है इसके अंदर। वही जो टफ में हर साल कीबोर्ड मिलता है सेम है। उसके बाद ट्रैक पैड मैं कहूंगा मेरे को अच्छा लगा इस बार, काफी स्मूथ है, काफी बड़ा ट्रैक पैड है। टफ का यहाँ पे लोगो लगा दिया इन्होंने ऊपर की तरफ, और फुली क्लिकेबल वाला ट्रैक पैड है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं हुई ट्रैक पैड यूज करने में। स्पीकर की वोल्टेज मेंशन नहीं है, बाकी मेरे को लगता है दो दो वॉट के स्पीकर होंगे, बट स्पीकर मेरे को ठीक ठीक लगे, ना तो बहुत ही अच्छे हैं ना बहुत ही बेकार है, आपको एवरेज आउटपुट देंगे और बेस और ट्रेबल भी ठीक ठीक सा इसके अंदर मिल जाता है। और ये इसका वेबकैम टेस्ट, माइक का टेस्ट, मेरे से दो फुट की दूरी पे पड़ा लैपटॉप, ऐसी कुछ क्वालिटी है, क्वालिटी ठीक लग रही है, मतलब जितने सेवन ट्वेंटी पी वेबकैम है वो उम्मीद करोगे। मेरे को समझ नहीं आता सेवन ट्वेंटी पी तक क्यों उलझे हुए हैं, तो टेन एट्टी तक पहुंच जाओ भाई अब, ठीक है चलो हो गया ना, बढ़िया है। एंड यस बैटरी, बैटरी बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछला जो लैपटॉप मैंने review किया था I nine वाला, उसके अंदर बैटरी का सीन रह गया था, तो उसके अंदर मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया था बैटरी का सीन है, तो किसी को लगता है कि वो नहीं देखा हो वहां जाके देख सकते हो। इसकी बात कर लेते हैं बैटरी की। इसके अंदर हमारे को 90 वाट आवर की बैटरी मिलती है और मैंने इसके अंदर बेसिक यूसेज किया था। कंडीशंस आपको बताता हूँ। मक स्विच रखा था off, brightness 50%, keyboard light off, battery saver mode on था और जो आर्मरी ग्रेड में मैंने साइलेंट मोड को ऑन कर दिया था। और बेसिक यूसेज करने में मेरे को इसके अंदर तीन से साढ़े तीन घंटे का बैकअप मिला, जो कि काफी सही है 90 वाट आवर बैटरी और gaming लैपटॉप के हिसाब से। बाकी हाँ, मक स्विच की बात हो रही थी, मक स्विच आपको मिल जाता है इस बार टफ सीरीज में, इवन स्ट्रिक्स सीरीज में स्कार हमने review किया था, और जी फिफ्टीन जो जी सेवनटीन आएगा अभी उसके अंदर भी है, मतलब उसका review आएगा चैनल पर डेफिनेटली। तो काफी बढ़िया स्टेप लिया है। और मक स्विच के बारे में मैं काफी वीडियो में समझा चुका हूँ, इवन मेरे शॉर्ट्स चैनल पे मैंने एक शॉर्ट डाल रखी है उसके बारे में, तो वो आप देख लेना अगर मक स्विच के बारे में थोड़ा बहुत जानना हो, काफी एकदम आसान भाषा में, ऐसा कॉम्प्लिकेट हम नहीं करेंगे, कॉम्प्लिकेटेड भाषा तो एकदम बहुत सारी यूट्यूब पे वीडियो आप वो देख सकते हो। अब आ जाते हैं benchmarks और परफॉर्मेंस के सेक्शन पे। हाँ, मैं कंडीशन बता दूं पहले आपको, मक स्विच ऑन था, यानी कि हमारा जो डेडिकेटेड जीपीयू से आउटपुट मिल रहा था, मतलब फुल परफॉर्मेंस पे लैपटॉप टर्बो वर्बो ऑन था, सब कुछ बढ़िया। और हाँ, जो रूम टेम्परेचर था हमारा 25 टू 26 डिग्रीज था, जिसमें सारे टेस्ट हुए हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जज करना। तो सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री टेस्ट किया, seventeen thousand five thirty nine points multi core में और सिंगल कोर में one seven zero four. Then Geekbench five हमने टेस्ट किया, वन टू सेवन डबल थ्री हमारा मल्टी कोर में और one seven nine three single core में। और सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री और गीकबेंच फाइव के स्कोर से आपको अंदाजा हो गया होगा, जब हमने I nine वाला लैपटॉप review किया था उसके और इसके स्कोर्स में ज्यादा फर्क नहीं है। Then cross mark का टेस्ट हमने किया, यहाँ पे one eight six three overall score आया, बाकी स्कोर आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। Then हमारा three D mark times five total score nine zero one four, और जिसमें ग्राफिक स्कोर एट नाइन टू four और सीपीयू स्कोर nine five six three. Then last में पीसी मार्क टेन जिसका सेवन फाइव फाइव सेवन स्कोर आया। Then भाई स्कोर्स के मामले में कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही तगड़ा जंप मार दिया। अगर मैं इसको आई सेवन इलेवन जनरेशन से कंपेयर करता हूँ ना, जो हमारा एट फिफ्टी एच वाला था जो एट कोर में आता है प्रीडेटर के अंदर, तो उससे भी अगर कंपेयर करता हूँ हमारे को थर्टी परसेंट का परफॉर्मेंस बूस्ट मिलता है ओवरऑल benchmarks या gaming वगैरह में। इवन अगर हम ryzen फाइव थाउजेंड सीरीज से भी कंपेयर करेंगे उससे भी बेटर आपको परफॉर्मेंस देगा आज की डेट में। बाकी सिक्स थाउजेंड सीरीज हाथ में आएगी तब की तब बताएंगे।
अभी के लिए तो यही बेस्ट है। अरे हाँ बातों बातों में तो बताया नहीं कि आप कर क्या कह सकते हो। इसके अंदर आप आराम से फोर के एडिटिंग तक कर सकते हो। प्रोडक्टिविटी के लिए आपको चाहिए ग्राफिक्स डिजाइनिंग का काम करना हो उसके लिए भी सही रहेगा। छह जीबी का ग्राफिक कार्ड है, सिक्सटीन जीबी की आपको रैम मिलती है। और प्रोडक्टिविटी टास्क के लिए कोई आपको ऐसा काम करना है इसके अंदर थर्टी टू जीबी रैम आपको चाहिए हो, वो भी आप इसके अंदर लगा सकते हो। तो ओवरऑल प्रोडक्टिविटी के लिए तो बीस्ट है। और स्क्रीन का कलर गैमेट भी अच्छा है, सिर्फ ब्राइटनेस को छोड़ दो, ब्राइटनेस वैसे मैटर भी नहीं करेगी कलर गैमेट वाले काम में। Then coming on to the gaming performance, gaming performance आप देखो, उसके बाद करते हैं कंक्लूजन की बात। तो पहला गेम वैलोरेंट टेस्ट कर रहे हैं हाई सेटिंग्स पे, और यहाँ पे सारे गेम जो चल रहे हैं टेन एटी पे चल रहे हैं। टेन एटी पे हमारे को two fifty to three hundred FPS मिल रहा है, और भाई थ्री हंड्रेड हर्ट्ज का मॉनिटर है तो थ्री हंड्रेड हर्ट्ज में खेलने का जो फील है ना वो नेक्स्ट लेवल है, मतलब मजा ही आ जाता है खेल के। और बाकी रूम टेम्परेचर लेफ्ट साइड में है ही, बाकी स्टार्ट्स आपके सामने है, उससे आप जज कर सकते हो गेम को। Then C S go test किया, हाई सेटिंग्स पे हमने टेस्ट किया, सेटिंग्स आप देख सकते हो अपने सामने वीडियो पॉज करके। और यहाँ पे हमारे को हाई सेटिंग्स पे वही two fifty to three hundred FPS मिल रहे हैं जैसे वैलोरेंट में मिल रहे थे। और हमारा थ्री हंड्रेड हर्ट्ज का पैनल पूरा यूज हो रहा है, और उसके अंदर जो भाई gaming एक्सपीरियंस के मजे थे ना, ई स्पोर्ट्स के लिए अगर आपको gaming लैपटॉप चाहिए तो डेफिनेटली आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकता है आज की डेट में। उसके बाद वॉरजोन टेस्ट किया, सेटिंग्स ये रही आपके सामने, डीएलएसएस हमने रखा है बैलेंस्ड पे, और जो फील्ड ऑफ व्यू हमारा हंड्रेड था, और एज एक्सपेक्टेड हंड्रेड के आसपास एफपीएस मिलने थे, जैसे एक थर्टी सिक्सटी लैपटॉप हमारे को परफॉर्मेंस देता है। Then Forza Horizon five ultra preset पे हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं, और यहाँ पे अल्ट्रा प्रीसेट पे हमारे को टेन एटी पी में सेवेंटी टू एट्टी एफपीएस हमारे को मिल रहा है। और हाँ, एक साथ साथ चीज मैं आपको बताता हूँ, फोर्टीन फोर्टी पी gaming करनी होगी डेफिनेटली इस ग्राफिक कार्ड पर आराम से हो जाएगी, क्योंकि फोर्टीन फोर्टी पी वेरिएंट निकाला है ब्रांड ने। तो अगर आपको एक्सटर्नल मॉनिटर लगाना है, फोर्टीन फोर्टी पी पे gaming करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। उसके बाद G T A five highest possible settings मैंने कर दी थी, उसके अंदर मेरे को हंड्रेड वन ट्वेंटी एफपीएस यहाँ पे मिल रहे हैं। तो ऐसी कुछ परफॉर्मेंस है, बाकी थोड़ा बहुत गेम प्ले आप देख लो। Then Red Dead Redemption two बिल्कुल हाईएस्ट प्रीसेट मैंने सेट कर दिया था। और हाँ, डीएलएसएस मैंने रखा था ऑटो पे। मतलब लोग मेरे को कहते हैं भैया डीएलएसएस ऑफ करके दिखाया करो गेम प्ले। अरे जब आप आरटीएक्स वाला सिस्टम यूज कर रहे हो उसके अंदर आपको एफपीएस बूस्ट मिलेगा डीएलएसएस से, तो डेफिनेटली आप यूज करोगे ना। ये तो बहुत अजीब सी बात नहीं होगी कि सामने पिज्जा पड़ा, दाल पड़ी है, ना ना मैं तो दाल खाऊंगा। <laughs> तो कुछ ऐसे आपको एफपीएस मिल रहे हैं यहाँ पे seventy to eighty as expected, बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने। और CPU temperature seventy five to seventy six degree approx है, twenty five to twenty six degree room temperature के अकॉर्डिंग। और मैंने सोचा वर्स्ट केस सिनेरियो कर लेता हूँ, मैं इससे ज्यादा टेम्परेचर कर नहीं पाया रूम का, मैंने 29.6 डिग्री तक रूम का टेम्परेचर ले गया, इससे ऊपर जा ही नहीं रहा था, इसके आसपास ही था, मतलब जब एसी ऑफ करके फैन वैन ऑफ करके, तो उसके अंदर हमारे सीपीयू टेम्परेचर 90 प्लस जा रहे हैं। तो आपकी सिटी में कैसा टेम्परेचर है, आपके रूम का टेम्परेचर क्या होता है। एंड डेफिनेटली भाई जो एक लाख पैंतालीस हजार का लैपटॉप परचेज करेगा ना, उसके घर में क्या एसी नहीं होगा, मतलब ये तो फिर पागलपंती वाली बात होगी बोलने वाली। अगर आपके पास एसी वाला रूम है तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आप कूलिंग पैड वगैरह लगा लेना, उसके बाद एकदम बढ़िया आपके टेम्परेचर्स वगैरह मेंटेन हो जाएंगे। और हाँ, बात आती है स्ट्रीमिंग की, तो मैंने वॉरजोन और वैलोरेंट टेस्ट करके देखा था इसके अंदर। सबसे पहले तो ओबीएस की सेटिंग्स आप देख लो, यहाँ पे पंद्रह हजार का बिट रेट रखा है मैंने, एनवेंक जो एनकोडर है एनवीडिया का लेटेस्ट वाला यूज कर रहा हूँ मैं, और यहाँ पे हम ten eighty P की स्ट्रीम कर रहे हैं, आपने सामने देख सकते हो। और यहाँ पे हम विंडो कैप्चर यूज कर रहे हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी स्ट्रीम भी चल रही है, अनलिस्टेड स्ट्रीम मैंने रखी थी यहाँ पे। तो यहाँ पे देखा जाए तो एफपीएस का कोई खास फर्क ही नहीं पड़ा, पहले भी 250 300 आ रहे थे, अभी भी 200 से 300 के बीच में फ्लक्चुएट कर रहे हैं। तो यहाँ पे स्ट्रीमिंग के मामले में बढ़िया लैपटॉप रहने वाला है। आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन के साथ थर्टी सिक्सटी, तो उसके कॉम्बिनेशन में स्ट्रीम की परफॉर्मेंस ये दे रहा है। उसके बाद मैंने वॉरजोन टेस्ट किया, वॉरजोन के अंदर भी कोई एफपीएस का ड्रॉप नहीं हुआ। और हाँ, एक चीज मैं आपको क्लियरली बता दूं, जब हम इसके अंदर थोड़े बहुत सोर्सेज ऐड करते हैं, जैसे वेबकैम का हो गया, आपका माइक इनपुट हो गया, उसके बाद जो है ना आपकी सीपीयू की कंजम्पशन काफी इंक्रीज हो जाती है, तो उसका ध्यान रखना, थोड़े बहुत एफपीएस ड्रॉप होंगे जब हम ज्यादा सोर्सेज ऐड करेंगे। अभी जो सिर्फ है ना सिर्फ विंडो कैप्चर, यानी कि सिर्फ एक गेम चल रही है। तो भाई ये हो गया पूरा review इस लैपटॉप का। बात करते हैं कंक्लूजन की। कंक्लूजन के मामले में एक छोटा स्टेटमेंट है, आई सेवन है आज की डेट में आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन बहुत सही परफॉर्म कर रही है, चाहे आप ryzen से कंपेयर कर लो, चाहे आप intel की इलेवन जनरेशन से कंपेयर कर लो, बढ़िया आपको आउटपुट दे रहा है ये निकाल के। हाँ, थोड़ा सा एक्सपेंसिव तो है, मैं उम्मीद कर रहा था एक लाख बीस हजार तक होना चाहिए था, क्योंकि लास्ट टाइम जो टफ आया था हमारा एक लाख दस हजार का आया था थर्टी सिक्सटी वाला, बट हाँ उसके अंदर हमारे को नाइनटी फाइव और टीजीबी का थर्टी सिक्सटी मिल रहा था, उससे डेफिनेटली बेटर है। डिस्प्ले इसके अंदर काफी बेटर इन्होंने लगाई है, पिछली बार forty five percent NTSC थी, यानी कि हमारी sixty two sixty three percent S R G B, इस बार हंड्रेड परसेंट एस आरजीबी है, वो भी एक प्लस पॉइंट है। बट स्टिल इतना प्लस पॉइंट होने के बावजूद एक बीस एक पच्चीस तक वैलिड इसकी प्राइसिंग लगती, 145 थोड़ी ना प्रीमियम सेगमेंट में चली जाती है, हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता। बाकी ओवरऑल आपने लैपटॉप की इन्फॉर्मेशन ले ली, अभी कंपटीशन में कोई लैपटॉप आया नहीं जो मैं आपको कंपेयर करके कुछ थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन देता। आएंगे लैपटॉप्स तो बताएंगे आपको। वीडियो कैसी लगी, लैपटॉप कैसा लगा, हम कैसा लगे, कुछ नया बैकग्राउंड ट्राई किया है, मतलब नया स्टूडियो है उसके अंदर मैं कुछ ना कुछ कर रहा हूँ, हर बार आपको नया नया बैकग्राउंड मिलेगा। एंड, uh, बहुत ज्यादा बोल दिया, कैसी लगी वीडियो लाइक मारो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।